हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ये हरी मिर्च है जो हम अचार वाली होती है ना, अचार बनाते हैं जिनका वो, और ये तीखी वाली हरी मिर्च है। हम इनकी आज एक नई रेसिपी बनाने वाले हैं। इनको धोकर अच्छी तरह सुखा लिया है। अब इनको हम कट करेंगे। ये कुछ लहसुन की कलियाँ और ये थोड़ा सा अदरक। छील कर काट लिया है अदरक को। एक कढ़ाई में दो तीन चम्मच मस्टर्ड ऑयल और थोड़ा सा जीरा डालेंगे। अब ये मिर्ची इसमें डाल दें और इनको हमें थोड़ा सा पानी डालकर गलाना है, जिससे अच्छी तरह से गल जाए। थोड़ा सा इनको भूनिए। जो इसमें लहसुन और अदरक का कच्चापन है वो निकल जाता है। ये आधा कप पानी डालिए इसमें। अब इसको चलाइए। हमें ये सारा पानी सुखाना है जो उसमें डाला था, पानी नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। अब हमारी मिर्चें भी देखो गल चुकी हैं और इनका पानी भी ख़त्म हो चुका है। गैस को बंद करके इसमें तीन चार चम्मच चीनी और नमक डालें स्वाद अनुसार। गैस को बंद ही रखें, अब नहीं चलाना है गैस को, और इन सबको मिक्स कर दें। थोड़ा सा नमक डालकर, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। चीनी इसमें गर्म में ही डालनी है, जब हमारी मिर्चें गर्म होंगी तभी डालनी है। अब इन्हें ठंडा होने के लिए रख दीजिए। ठंडा होने के बाद इनको एक मिक्सी जार में डालिए और इसका बारीक पेस्ट बनाना है। इसमें आप पानी नहीं डालेंगे, सिरका डालेंगे, विनेगर, वाइट विनेगर। पानी का यूज नहीं करना है। विनेगर डालकर ही आप इसको पीसें। ये देखिए पिस चुकी है। अब एक छन्नी लें और इसमें कोई सारी सॉस चटनी छान लें अच्छी तरह से। ये देखिए छानने के बाद ये हमारे green sauce बनकर तैयार है, जो महीनों चलेगी। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।